Hello students, how are you? Hope you are fine. Students, आज हम करने वाले हैं इस वीडियो में chapter number nine which is Indian vice presidents. Indian vice presidents. इससे पहले वाले दो चैप्टर्स में हमने स्टूडेंट्स किया है इंडियन प्राइम मिनिस्टर और इंडियन प्रेसिडेंट्स। सो अगर आप स्टूडेंट ने वो चैप्टर नहीं कंप्लीट किए हैं या वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो इससे पहले आप उन वीडियोस को देखें, क्योंकि वहाँ से कुछ क्वेश्चन, वहाँ के उन चैप्टर से कुछ नॉलेज आपके इस चैप्टर में भी काम आने वाली है। तो स्टूडेंट्स उन चैप्टर्स को, को आप ज़रूर करें, उन वीडियोस को ज़रूर देखें। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं chapter number nine, Indian vice presidents. Okay, so students, this is your ninth chapter, Indian vice presidents. इनमें हमें स्टूडेंट्स करना क्या है, इसमें स्टूडेंट्स आपको करना क्या है, जितने भी हमें यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट्स की लिस्ट दी हुई है इनकी सबकी डिटेल हमें रीड करनी है और फिर इसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन आपके चैप्टर के लास्ट में दिए हुए हैं उनको आपको सोल्व करना है। तो स्टार्टिंग करते हैं यहाँ से। फर्स्ट जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट रहे, फर्स्ट सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इनका टाइम पीरियड यहाँ पे देखें, ये है इनका टाइम पीरियड 1952 टू 1962, ठीक है। और जो ये हमारे सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी रहे हैं, ये हमारे फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं, फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट, बट ये सेकंड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी रहे हैं, सेकंड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। ये बात आपको यहाँ पे याद रखनी है कि जो हमारे फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट हैं वो हमारे सेकंड प्रेसिडेंट भी रहे हैं। और इनका नाम यहाँ पे दोबारा से रीड करें, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। आपको इनका नाम सुनकर कुछ और भी याद आया होगा। इनके जो इनका बर्थ डेट है, बर्थडे डेट है इनकी फाइव सितंबर, उसको टीचर्स डे के रूप में भी बनाया जाता है। ओके, सभी स्कूल्स में, सभी इंस्टीट्यूशन में। आ, तो इनका जो बर्थ डेट है फाइव सितंबर, वो टीचर्स डे के रूप में भी बनाया जाता है। इसको भी आप याद रखें। Second number, second number Zakir Hussain. Zakir Hussain का टाइम पीरियड कितना है, 1962 टू 67। और ये भी हमारे प्रधानमंत्री रहे, सॉरी प्रेसिडेंट रहे हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ये रहे हैं हमारी थर्ड नंबर पे। थर्ड नंबर पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रहे हैं और सेकंड नंबर पे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रहे हैं। थर्ड नंबर, थर्ड नंबर पे V V Giri, V V Giri Varahagiri Venkata Giri, इनका जो टाइम पीरियड रहा है 67 टू 69 और ये भी हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं फोर्थ नंबर पे, फोर्थ नंबर के प्रेसिडेंट रहे हैं ये हमारे इंडिया के।
उसके बाद हम बात करेंगे फोर्थ नंबर के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो हैं गोपाल स्वरूप पाठक। गोपाल स्वरूप पाठक, इनका जो टाइम पीरियड है ये है six nineteen sixty nine to nineteen seventy four. और ये अभी तक की जो हमने यहाँ पे तीन वाइस प्रेसिडेंट की डिटेल रीड की है, इनमें से ये इकलौते ऐसे हैं जो प्रेसिडेंट नहीं बने, डायरेक्ट ये वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। ओके, अब यहाँ पे बात करेंगे फिफ्थ नंबर बासपा धनपा जती, इनको शॉर्ट में बोलते हैं बी डी जती, बासपा धनपा जती। इनका टाइम पीरियड है seventy four to seventy nine. Okay, और ये भी हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं सेवेंथ नंबर पे, प्रेसिडेंट रहे हैं सेवेंथ नंबर पे। अब बात करेंगे हम सिक्स्थ नंबर के जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं मोहम्मद हिदायतुल्ला। मोहम्मद हिदायतुल्ला, मोहम्मद हिदायतुल्ला एक ऐसे वाइस प्रेसिडेंट हैं जो प्रेसिडेंट भी रहे, लेकिन सिर्फ थर्टी फाइव डेज़ के लिए ही वो प्रेसिडेंट रहे थे, सिर्फ थर्टी फाइव डेज़ के लिए। ओके, और कौन से नंबर के ये हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं? ये रहे हैं फिफ्थ नंबर के प्रेसिडेंट। अब बात करेंगे हम सेवेंथ नंबर पे, सॉरी सेवेंथ नंबर पे रामास्वामी वेंकटरमन। रामास्वामी वेंकटरमन, इनका टाइम पीरियड कितना है? इनका टाइम पीरियड है यहाँ पे 1984 टू 87, 1984 टू 1987। और इनका जो ये भी हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं, और कौन से नंबर पे प्रेसिडेंट रहे हैं ये हमारे, ये रहे हैं टेंथ नंबर पे। टेंथ नंबर जो ये है रामास्वामी वेंकटरमन, ये टेंथ नंबर पे प्रेसिडेंट भी रहे हैं। ओके, अब बात करेंगे हम एट्थ नंबर। एट्थ नंबर पे है शंकर दयाल शर्मा। शंकर दयाल शर्मा, इनका टाइम पीरियड है 1987 टू 1992। और ये प्रेसिडेंट रहे हैं हमारे इलेवेंथ नंबर पे। इलेवेंथ नंबर के हमारे जो प्रेसिडेंट हैं वो हमारे एट्थ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट हैं। उसके बाद हम बात करेंगे नाइन्थ नंबर पे कोचरिल रमन नारायण। कोचरिल रमन नारायण, इनका टाइम पीरियड है 1992 टू 97। और ये कौन से नंबर के जो हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं, ये हैं ट्वेल्थ नंबर पे। कौन से नंबर पे रहे हैं? ट्वेल्थ नंबर पे। ठीक है स्टूडेंट, ऐसे आप लोगों को इनकी डिटेल्स और रीड करनी है। अब हम करेंगे टेंथ नंबर पे जो हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं, जो टेंथ नंबर के प्रेसिडेंट रहे हैं, वाइस प्रेसिडेंट, टेंथ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट जो रहे हैं वो हैं कृष्ण कांत डागर। कृष्ण कांत डागर, इनका टाइम पर 1997 टू 2002। कृष्ण कांत डागर एक ऐसे हमारे वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं जो जिनकी डेड हो, जो डाई हो गए थे हाँ ऑफिस में ही, यानी कि ये अपना वर्क करते हुए ही वाइस प्रेसिडेंट के रूप में ही इनका देहांत हो गया था। तो ये ऐसे हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं। और अब हम बात करेंगे इलेवेंथ नंबर पे जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं भैरव सिंह शेखावत। भैरव सिंह शेखावत, इनका टाइम पीरियड है 2002 टू 7। ये जैसे ही जो हमारे इलेवन टेंथ नंबर की जो हैं ये कृष्णकांत डागर, जब इनका देहांत हुआ तो उसके जस्ट बाद भैरव सिंह शेखावत ने वाइस प्रेसिडेंट का पदभार ग्रहण किया। अब हम बात करेंगे हमारे जो इलेवेंथ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट हैं, इलेवेंथ नंबर मोहम्मद हामिद अंसारी। मोहम्मद हामिद अंसारी, इनका टाइम पीरियड ये है 2007 टू 17। और ये जो हैं मोहम्मद हामिद अंसारी, ये I F S O, I F S O Indian foreign service officer, इन्होंने इस फॉर्म में भी काफ़ी टाइम तक इंडिया की के ऑफिसर के रूप में काम किया है और उसके बाद उन्होंने वाइस प्रेसिडेंट के रूप में भी अपनी सेवाएं दी। उसके बाद हम बात करेंगे जो हमारे थर्टीन नंबर की जो वाइस प्रेसिडेंट है, जो अभी प्रेजेंट में भी हैं। प्रेजेंट में भी है, इसका कैसे पता चलेगा? यहाँ पे देखिए seven two thousand seven to ए से जो आगे का टाइम पीरियड है वो अभी तक इनका चल ही रहा है, ठीक है। और इनका नाम क्या है? मुपारूप वेंकैया, मुपारूप वेंकैया नायडू। तो ये है हमारे थर्टीन नंबर के प्रेसिडेंट। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपकी जो प्रेसिडेंट्स की डिटेल्स थी वो हो जाती है कंप्लीट। अब उसके बाद यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं जो आपको सॉल्व करने हैं। <clears throat> यहाँ पे आप फर्स्ट क्वेश्चन को रीड करेंगे। What rank does the officer of vice president have in the country? Country में वाइस प्रेसिडेंट की कौन सी पोस्ट होती है? ठीक है, वो कौन सी होती है? वो होती है आपकी सेकंड। सेकंड क्वेश्चन, वो elects the vice president of India. Vice president of India को इलेक्ट कौन कर, करता है? यहाँ पे करता है member of Rajya Sabha and Lok Sabha, member of Lok Sabha और member of Rajya Sabha. Okay, question number three, who does not participate in the election of vice president of India? Who does not participate in the election of vice president of India? Vice president of India की इलेक्शन में कौन पार्टिसिपेट नहीं कर सकता? यहाँ पे है member of, member of state legislative assembly, state legislative assembly के जो मेंबर होते हैं वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं। Next question, what is the, what is the minimum age of qualifying to the post of vice president? Vice president की पोस्ट के लिए मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? वो होती है आपकी thirty five. Okay, next question है यहाँ पे, वो was the first vice president of India. Vice president of first हमारे इंडिया की कौन सी रही हैं, जो आपने सबसे स्टार्टिंग में पढ़ी थी, जो जिसका डायग्राम आपने सबसे स्टार्टिंग में देखा, फर्स्ट बॉक्स में था, वही हमारे फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट है। तो कौन है वो आप खुद देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे यहाँ पे, the oath of question number six, the oath of office to the vice president to administrated by whom. जो ओथ होती है वाइस प्रेसिडेंट को वो कौन दिलाता है? वो दिलाता है president of India. Okay, seventh question, वो was the first vice president to die in office. First president जो डाई हो गए थे इन ऑफिस कौन थे वो? ये Krishnakant Dagar. Which president of India, which vice president of India have been elected for, for the second term, for the second term. ऐसे कौन से वाइस प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने दो, मतलब कि लगातार दो बार उन्हें वाइस प्रेसिडेंट के रूप में पदभार ग्रहण किया? वो कैसे पता चलेगा आपको? वो पता चलेगा आपको टाइम पीरियड देख के। जैसे देखिए यहाँ पे टाइम पीरियड देख के, जैसे यहाँ पे इनका टाइम पीरियड देखें, मोहम्मद अंसारी, इनका टाइम पीरियड देखिए यहाँ पे 2007 टू 2017, काफ़ी लंबा टाइम पीरियड है इनका, लगभग 10 ईयर। तो ऐसे ही हमारे एक और वाइस प्रेसिडेंट है जिनका टाइम पीरियड काफ़ी है, तो उन्होंने, इन दोनों ने एक आपको खुद फाइंड करना है आपकी जो बाकी हमें पढ़, हमने पढ़ी थी वाइस प्रेसिडेंट की डिटेल्स, तो एक हमने यहाँ पे बता दिया है मोहम्मद हामिद अंसारी, और दूसरा आपने खुद फाइंड आउट करना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है वो is the ex officer chairman of Rajya Sabha. यहाँ पे ये क्वेश्चन, ये प्रिंट आपका गलत है। uh, यहाँ पे ये आएगा कि वो is the chairman of Rajya Sabha, वो is the chairman of Rajya Sabha, जिसको हमने इस चैप्टर में पढ़ा है, vice president of India. हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the maximum period of time for which a vice president can act as a president in the letter of absence. Question ये पूछा गया है कि प्रेसिडेंट की एब्सेंस में वाइस प्रेसिडेंट कितने दिनों तक पद, उनका कार्य संभाल सकता है। जब हमारी कंट्री में प्रेसिडेंट ना हो या वो वर्क ना कर पा रहे हों, तो जो वाइस प्रेसिडेंट है वो उनका कार्य कब तक संभाल सकते हैं? वो संभाल सकते हैं सिक्स मंथ के लिए, सिक्स मंथ के लिए। ओके, यहाँ पे आपके ये सभी क्वेश्चंस हो जाते हैं सॉल्व। तो आपको इन सभी क्वेश्चंस को अपनी बुक में राइट कर लेना है। तो आई थिंक ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा, काफ़ी इजी चैप्टर है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ये चैप्टर हो गया है आपका कंप्लीट, और इस चैप्टर की आप अच्छे से रिवीजन करें। Okay students, thank you.